Hello friends, welcome to my channel. आज का हमारा टॉपिक है Heine Borel theorem. इसको आपको ऐसे भी पूछ लिया जाता है, state and proof Heine Borel theorem. देख लीजिए क्या है वो। Any closed bounded interval a b of R is compact. Closed bounded interval of a b, closed bounded interval a b of R is compact. Means कोई भी लाइन ये है हमारे पास, अगर ये ए और ये बी है, ये क्लोज्ड इंटरवल है या बाउंडेड इंटरवल है, तो हम इसको क्या प्रूफ करेंगे कि ये कंपैक्ट है। कंपैक्ट की डेफिनेशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा देती हूँ। कंपैक्ट होता क्या है आप उसको ध्यान से देख लीजिए, फिर ही आपको ये थ्योरम समझ आएगी। ठीक है, तो देखिए इसका स्टेट एंड प्रूफ भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो स्टेट को अच्छी तरह से ध्यान रखना है कि any closed bounded interval a b of R is compact. देखिए करना क्या है, सबसे पहले कंपैक्ट की हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। मैंने आपको कंपैक्ट की डेफिनेशन अच्छी तरह से बता दी हुई है। कंपैक्ट होता क्या है, कंपैक्ट वो होता है जब let's suppose कि ये आपके पास है, अगर कोई ये सेट है, इसको एक फाइनाइट सब कवर्स उसको कवर करते हैं, फाइनाइट सब कवर्स इसको कवर कर लेते हैं, तो हम उसको क्या बोल देते हैं, that is compact. ठीक है, let's suppose ये एक सेट होता है, ये इसका ओपन कवर होता है, अगर इसके अंदर ये इसका सब कवर है, ये क्या है इसका सब कवर है, और ये इसका ओपन कवर है। ये जो इसका सब कवर है, अगर ये फाइनाइट है, अगर फाइनाइट सेट्स हैं इसके अंदर, तो हम इसको क्या बोल देंगे, ये कंपैक्ट है। <clears throat> इसके अगर सब कवर्स फाइनाइट हैं तो ये सेट फाइनाइट, ये सेट कंपैक्ट है। ठीक है, ये चीज़ है, ध्यान से समझ आ गई। ये सारा हमारा क्या है, जी अल्फा होता है, या फिर ये यूनियंस का सेट है, ओपन सेट्स की यूनियन होती है ये। Then इसके अंदर ये जो सेट है, ये एक सेट है, ये वाला इसका ओपन कवर है, और ये जो चीज़ है ये इसका सब कवर है। अगर ये भी इसका ओपन कवर बन जाए ना, तो इस ये इसका सब कवर होता है, और अगर ये सब कवर है तो सब कवर के अगर एलिमेंट्स जो हैं या उसके सेट्स जो हैं अगर फाइनाइट हैं तो वो फाइनाइट सब कवर हो जाता है। तो हम उसको क्या बोल देते हैं कि ये जो हमारा रियल सेट है वो सेट हमारा क्या है, कंपैक्ट सेट है। बस इतनी सी बात होती है कि अगर फाइनाइट सब कवर्स हमें मिल जाते हैं तो हम उसको क्या बोल देते हैं कि ये एक क्या है, कंपैक्ट सेट है। चलिए इसके प्रूफ को देखते हैं। आपको कंपैक्ट समझाना थोड़ा सा ज़रूरी था कि तभी आपको समझ आएगा ये सारी चीज़। सबसे पहले हमें ए बी इंटरवल है, ए बी इंटरवल हमें गिवन क्या है, ये क्लोज्ड है और ये इंटरवल बाउंडेड है।
ठीक है, ये closed interval है और bounded interval है। हमें प्रूफ क्या करना है, is this subset of R. हमें प्रूफ क्या करना है कि ये जो ए बी है ये क्या है, कंपैक्ट है। कंपैक्ट मैंने आपको बता दिया कि अगर मुझे ये वाले ए बी के, ये जो मेरा set a b मुझे मिला है, अगर इसके मुझे फाइनाइट सब कवर्स मिल जाए, अगर मुझे इसका कोई फाइनाइट सब कवर मिल जाए तो अब मैं इसको क्या बोल दूंगी कि ये क्या है, कंपैक्ट है। ठीक है, कवर तो है बट फाइनाइट सब कवर चाहिए। Let let G alpha union of I from 1 to infinity A I is finite subcover, is finite open cover, sorry, open cover of AB. ठीक है, मैं क्या सपोज करके चल रही हूँ कि मैंने ये सोच लिया कि ये जो मेरा है ये फाइनाइट ओपन कवर मेरे पास ऑलरेडी, ये जो मेरा ए यूनियन है ना, ये मेरा फाइनाइट ओपन कवर ऑलरेडी है। मीन्स ये अगर मेरा set मुझे ए बी गिवन है ना, तो ये इसका ओपन कवर मैं यूनियन को सारे को ये ओपन कवर लेके चल रही हूँ कि ये मेरा ओपन कवर है। मुझे क्या प्रूफ करना है कि ये set है, ये मेरे पास ओपन कवर है, मुझे एक फाइनाइट सब कवर यहाँ पे ढूंढना है। अगर मुझे ये वाला एक फाइनाइट सब कवर मिल जाता है तो मेरी थ्योरम प्रूफ हो जाती है, मैं बोल दूंगी कि ये मेरा set कंपैक्ट है। ठीक है, अब देखिए हम एक एज्यूम करते हैं कि लेट ए हम कोई set ले लेते हैं, <clears throat> x belongs to A B such that A x is covered by finite subfamily. हमने ए कोई set ले लिया such that A x is covered by finite subfamily, x belongs to A B, means A x, A में हमारे सारे एलिमेंट्स कैसे ऐसे हैं, वो सारे ए बी को बिलोंग करते हुए पॉइंट्स हैं। ठीक है, जो हमने set लिया एक्स किसको बिलोंग कर रहा है, ए बी को बिलोंग कर रहा है। इस तरह से हमने एक set ले लिया। अब ये जो हमने एक्स set बनाया है, अब देखिए मैंने आपको बोला कि आपने set लिया तो ये जो एलिमेंट्स हैं सारे ए, ए set के, ये जो सारे एलिमेंट्स हैं, ये जो ए set बना मेरा, तो इसके जो सारे पॉइंट्स हैं, सारे जो एलिमेंट्स हैं वो क्या हैं, ए बी से बिलोंग करते हुए हैं, इसी में से हैं। अगर वो ए बी को बिलोंग करते हुए तो यानी कि बी तक ही जाएंगे, इससे आगे नहीं जाएंगे। ठीक है ना, तो हम ड्रॉ कर लेते हैं।
ये लाइन है मेरी माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी। मैंने एक सेट बना लिया, ये मेरा पॉइंट ए है, ये मेरा पॉइंट बी है, तो मैंने एक सेट बना लिया ए, तो यानी कि एक्स ए में कौन से एलिमेंट्स हैं, जो एक्स तरह के एलिमेंट्स हैं जो कि क्या है सारे इस सेट ए बी के अंदर ही हैं। किसको बिलोंग कर रहे हैं, ये सारे पूरे सेट ए बी को ही बिलोंग कर रहे हैं। तो यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि इससे ऊपर यानी कि बी से ऊपर तो नहीं जाएगा ना, अगर ये ए बी को ही बिलोंग कर रहे हैं तो यानी कि बी से ऊपर तो नहीं जाएगा, तो बी इस सेट के लिए क्या हो गई, इस सेट के लिए अपर बाउंड नहीं होगी। बी से ऊपर इसका कोई पॉइंट जाना ही नहीं है, बी तक ही जाके खत्म हो जाना है, तो बी इसकी क्या बन गई, बी इसकी बन गई अपर बाउंड। ठीक है, बी इसकी क्या बन गई, अपर बाउंड बन गई। Therefore B is upper bound of set A. A set के लिए बी क्या बन गई, ये जो ए सेट था इसके लिए ये जो बी पॉइंट था ये मेरा क्या बन गया, अपर बाउंड बन गई, इससे ऊपर मेरा सेट जा ही नहीं रहा। ठीक है, अब हमें एक चीज और गिवन है, ये जो सेट ए है, जो ए बी है, ये बी तक चला गया, ये जो सेट ए है मैंने ए और बी के बीच बीच में ले लिया सारा, तो ये सेट मेरा क्या बन गया, ये सेट मेरा बाउंडेड है। क्यों बाउंडेड है वो हम देखते हैं। देखिए यहाँ पे ये जो ए है वो भी इस सेट को बिलोंग करेगा, ये जो पॉइंट मेरा ए होगा ये भी सेट को बिलोंग करेगा क्योंकि मैंने ए बी के सारे एलिमेंट्स लिए हैं, यहाँ पे भी हो जाएगा। ए जो है वो किसको बिलोंग करेगा, सेट ए को बिलोंग करेगा। आल्सो जो बी है वो इसकी क्या बन गई, अपर बाउंड बन गई, बी इसकी अपर बाउंड बन गई। तो बी सेट मेरा क्या बन गया, बी अगर इसकी अपर बाउंड है तो बी सेट मेरा क्या, ये जो ए सेट है ये मेरा क्या बन गया, बाउंडेड अबव बन गया ना। बी अगर इसकी अपर बाउंड है, so A is bounded above. देखिए अगर ए बिलोंग्स टू ए, अगर मैं A is equal to B ले लूँ, अगर मैं A is equal to B ले लूँ, यहाँ पे A is equal to B यानी कि ये पॉइंट मेरा मूव करके अगर मेरा पॉइंट यहाँ पे भी आ जाए तभी मैं ये चीज़ तो बोल ही दूंगी ना, अगर A is equal to B ले लेती हूँ तब भी मैं ये चीज़ तो बोल ही दूंगी ना कि ए जो है वो एटलीस्ट एक पॉइंट तो उसके अंदर है ही है, यानी कि ए जो है वो मेरा नॉट इक्वल टू फाइव तो है ही है, ए बिलोंग्स टू ए है और ए जो है वो फाइव के इक्वल नहीं है, A is bounded above भी है, फाइव के इक्वल भी नहीं है, बाउंडेड अबव भी है। तो हम, हम इस एक सेट के लिए क्या चीज़ बोलते हैं, A non empty, non empty bounded above set has a supremum. यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि अब सुप्रीमम वैल्यू जो है अगर बाउंडेड अबव सेट के लिए ए के लिए मेरी सुप्रीमम वैल्यू एग्जिस्ट कर गई। ठीक है, अगर मेरा सुप्रीमम एग्जिस्ट कर गया सुप्रीमम अगर मेरा एग्जिस्ट कर गया, तो अगर सुप्रीमम एग्जिस्ट कर गया तो मेरा इसका मतलब मैंने यहाँ पे कोई पॉइंट ले लिया, लेट्स सपोज कि वो पॉइंट है यहाँ पे सी, मैं इसको मान लेती हूँ कि ये मेरा सुप्रीमम बन गया। ध्यान से समझिए इस चीज़ को। C B is upper bound of set A, B upper bound क्यों बन गई, क्योंकि ए बी सेट हमने जो ए सेट हमने कंसीडर किया वो सेट हमने इस तरह का कंसीडर किया कि उसमें सारे ए बी के ही एलिमेंट्स हैं, तो यानी कि बी तक ही वो जा रहा है, तो बी जो है वो उसकी अपर बाउंड बन गई। अगर बी उसकी अपर बाउंड बन गई तो ये बाउंडेड अबव हो गया। अगर वो बाउंडेड अबव हो गया तो उसका मतलब क्या हुआ कि उसका सुप्रीमम एग्जिस्ट करेगा। ये चीज़ तो हमें पता है ना, हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अगर आपने नहीं किया है तो आपको मैं लिंक प्रोवाइड करवा देती हूँ कि अगर सुप्रीमम होता है तो वो उसका सुप्रीमम एग्जिस्ट करता है। आप Real Analysis की playlist पूरी की पूरी देखिए, उसमें आपको मिल जाएगा कि अगर कोई सेट बाउंडेड अबव हो जाता है तो उसका हमें सुप्रीमम एग्जिस्ट करता है। A non empty bounded above set has a supremum value, तो सुप्रीमम एग्जिस्ट कर गया। अगर सुप्रीमम एग्जिस्ट कर गया, सुप्रीमम एग्जिस्ट कर गया तो मैं क्या ले लेती हूँ कि लेट मैंने कोई पॉइंट सी ले लिया, C is equal to supremum of A. मैंने क्या ले लिया, सी ले लिया सुप्रीमम ऑफ ए। यहाँ पे ये पॉइंट, कोई पॉइंट मैंने सी ले लिया जो कि क्या है, इस ए पूरे सेट का, ए सेट का सुप्रीमम है, ठीक है। अगर वो सी जो है अगर उसका सुप्रीमम है तो C belongs to union of I from one to infinity A I, इसकी यूनियन हो जाएगी। क्यों इसकी यूनियन से बिलोंग करेगा, देखिए सी जो सेट है, सी जो पॉइंट है सुप्रीमम ऑफ ए, ये सेट है मेरा ए बी, और ये तो मेरा ओपन कवर है ना। अगर सी इसको, इसको बिलोंग कर रहा है, सी सी पॉइंट यहाँ पे अगर आ गया तो इसका तो पार्ट हो ही जाएगा ना। ये मैंने सेट लिया मेरा ए, तो ये सबका ओपन कवर है, ये तो सबका ही ओपन कवर है, ये तो पूरे के पूरे ओ बी का ही ओपन कवर है, पूरे के पूरे ए बी का ओपन कवर है, तो यानी कि इसको तो ये बिलोंग कर ही जाएगा। तो यानी कि सी किसको बिलोंग कर गया, यूनियन ऑफ ए आई को बिलोंग कर गया। लेट्स सपोज कि अगर सी है वो ए जे को बिलोंग कर रहा है, क्यों ए जे को बिलोंग कर रहा है, देखिए कोई भी पॉइंट है अगर किसी की यूनियन को बिलोंग कर रहा है, union for I from one to infinity को बिलोंग कर रहा है, यानी कि A one A two A three किसी को तो बिलोंग कर ही रहा होगा ना। कोई भी पॉइंट होता है जैसे कि एक दो तीन ऐसे बहुत सारे हमारे पास सेट्स होते हैं, जब हम इनकी यूनियन करते हैं तो हमारे पास ये वाला पूरा सेट आता है जिसमें ये वाले छोटे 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 सारे सेट्स आ जाते हैं। तो मैंने बोल दिया कि ये जो सी पॉइंट है ये पूरे के पूरे यूनियन को बिलोंग कर रहा है, यानी कि इसमें से कहीं तो होगा ही ना वो पॉइंट, ये सारे सेट्स में से किसी ना किसी को तो बिलोंग करेगा ही। तो लेट्स सपोज मैंने कर लिया कि वो ए जे को बिलोंग कर रहा है, ठीक है। अगर ए जे को बिलोंग कर रहा है, ये जो सारी कलेक्शन है मेरे पास, ये सारी कलेक्शन जो ओपन कवर्स की होती है वो क्या होती है, ओपन कवर के जो सारी कलेक्शन किससे मिलके बनती है, ओपन सेट्स को मिलके बनती है।
Open cover की जो सारी कलेक्शन होती है, ये हमने Definition open कवर की जब हमने की थी उसमें हमने कवर किया था कि जो open sets होते हैं जब हम उनको कलेक्ट कर देते हैं तो वो open कवर बन जाता है। तो ये अगर open कवर है तो यानी कि अगर ए जे सी, सी जो है ए जे को बिलोंग कर रहा है तो यानी कि ए जे मेरे पास क्या है, A J is open set. ये मेरे पास क्या है, open set है। अब देखिए मैं इसको आपको ड्रॉ करके दिखाती हूँ। यहाँ पे हम ये ड्रॉ कर लेते हैं, माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, यहाँ पे हम थे तो ये मेरा ए बी है, यहाँ पे सी पॉइंट मेरी सुप्रीमम वैल्यू है। अब मैं कह रही हूँ कि ये जो सी पॉइंट है ना, तो ये मेरा एट, ये जो सी पॉइंट है ये मेरा यूनियन में आ गया, I from one to infinity A I, ये इसमें यूनियन में आ गया बिकॉज अगर ए बी जो है वो यूनियन का पार्ट है, ए बी जो है वो अगर यूनियन का पार्ट है तो पूरे का पूरा जो ये जो यूनियन है ये सी पॉइंट भी तो उसका ही पार्ट बन जाएगी ना। तो ये पॉइंट मेरा किस में आ गया, इसमें आ गया। अब ये लेट्स सपोज कि अगर यूनियन में आ गया तो किसी ना किसी एक में तो आ गया ना। लेट्स सपोज कि वो जो ए जे set है ना ये इसके अंदर आ गया, किसी ना किसी के अंदर तो आ गया, तो ए जे के अंदर आ गया। अगर ए जे जो सारी कलेक्शन होती है वो open sets की कलेक्शन होती है तो ए जे open है, तो यानी कि सी किसको बिलोंग कर रहा है, ए जे को बिलोंग कर रहा है। अब ए जे open है तो open set की Definition हमने की हुई है, उसमें क्या होता है कि जो सी माइनस डेल्टा और C plus delta, open sets होता क्या है, open sets वो होते हैं, open sets की मैंने आपको बड़ी अच्छी तरह से पहले करवाई हुई है, आप Real Analysis की playlist में open set देख सकते हैं। Open set जो है, open set आपके पास होता क्या है, open set वो set होता है जब आपने जैसे ये set है, लेट्स सपोज open कब होगा, जब इसके जितने भी पॉइंट्स है ना उसके लिए हमें इंटरवल उसके अंदर ही मिल जाए, यानी उसका Neighbourhood सारे पॉइंट्स के लिए वो उसका Neighbourhood बन जाए अपने सारे पॉइंट्स के लिए। लेट्स सपोज कि अगर ये है, इसको मैं ये ए जे है, इसको मैं open set कब बोलूँगी, जब वो अपने सारे पॉइंट्स के लिए Neighbourhood बन जाए। अब Neighbourhood कब बनता है, यानी कि ये पॉइंट जो है Neighbourhood कब बनता है, जब उसका आसपास का जो इंटरवल है वो उस set के अंदर ही लाई करता है। यानी कि ये पॉइंट मेरा सी है, अगर सी माइनस डेल्टा और सी प्लस डेल्टा अगर उसके अंदर ही लाई कर जाएगा पूरे का पूरा, ये जो इंटरवल बनेगा, तब मैं इसको क्या बोलूँगी, ये open है। अब जब मेरे पास open है तो open set की Definition मुझे ये चीज़ बताती है कि ये जो सी माइनस डेल्टा है, सी प्लस डेल्टा है, ये किसको बिलोंग कर जाएगा, ए जे को बिलोंग कर जाएगा। समझ आ रही है? देखिए चलिए हम ये पॉइंट लिख लेते हैं कि सी माइनस डेल्टा और सी प्लस डेल्टा किसको बिलोंग कर जाएगा, it implies C minus delta C plus delta किसको बिलोंग कर जाएगा, ए जे को बिलोंग कर जाएगा, ए जे का एलिमेंट बन जाएगा। ये जो इंटरवल मैं बनाऊंगी ना यहाँ पे सी माइनस डेल्टा और सी प्लस डेल्टा, ये क्या बन जाएगा, ये ए जे का एलिमेंट बन जाएगा। किसको बिलोंग कर जाएगा, ए जे को बिलोंग कर जाएगा।
क्यों कर जाएगा? क्योंकि ये open है। हम यहाँ पे लिख देंगे by definition of, by definition of open set. Open set की Definition से ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि ये जो है ये C minus delta C plus delta A J को बिलोंग कर जाएगा। अब अगर ये पूरा का पूरा part C minus delta C plus delta A J को बिलोंग कर गया तो इसका मतलब क्या हुआ? देखिए मैंने आपको ये चीज़ बोली कि ये पूरे का पूरा set मेरा यूनियन का set है जो, जो कि है union of I from one to infinity A I. ये पूरे का पूरा मेरा ए आई है, इसके अंदर मेरा ए जे है, कोई ना कोई set इसके अंदर ही होगा ना, जो ए जे है वो इसी का ही एक पार्ट है। तो मैंने बोल दिया कि इस ए जे के अंदर ये point C minus delta C plus delta, अब ये जो सी माइनस डेल्टा है या सी प्लस डेल्टा इंटरवल है ये मेरा ए जे set के अंदर है, और ए जे set मेरा किसके अंदर है? ए जे set मेरा किसके अंदर है? ये तो मेरा यूनियन के अंदर है ना, तो यानी कि ये वाला जो C minus delta C plus delta मेरा यूनियन को भी बिलोंग कर जाएगा, ठीक है ना। तो C minus delta C plus delta ये किसको बिलोंग कर जाएगा? That will belong to या that will contain in union of I from one to infinity A I. ये पूरे का पूरा किस किसके अंदर चला जाएगा? ये पूरे का पूरा उसके अंदर ही चला गया, ये तो कंटेन कर गया पूरे का पूरा इसके अंदर, एजे के अंदर कंटेन कर गया। और एजे जो मेरा है, एजे मेरा है, ये किसके अंदर कंटेन करता है? यूनियन के अंदर कंटेन करता है। यानी कि ये जो मेरा, यहाँ पे मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ कि C minus delta C contain in A J that is already contain in union of one from one to infinity A I. तो यानी कि ये मेरा A J C minus delta C plus delta किसके अंदर कंटेन कर गया? Union of I from one to infinity A I, इसके अंदर कंटेन कर गया, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखने वाली है, इसको हम नंबर वन दे देते हैं। अब देखिए, अब एक चीज़ है हमारे पास, हमने सुप्रीमम ऑफ ए लिया सी को, ए set जो हमने लिया था उसका सुप्रीमम हमने क्या लिया? सी पॉइंट को। फिर उसी पॉइंट बात पे आते हैं, C is equal to supremum of A. C point हमारा क्या है? सुप्रीमम ऑफ ए है। अब हमने सुप्रीमम ऑफ इन्फीमम की Definition की हुई है, सुप्रीमम ऑफ ए अगर आपने नहीं की है तो सुप्रीमम ऑफ ए की Definition उसका, आपको सुप्रीमम ऑफ ए जो है वो सुप्रीमम और इन्फीमम की प्रॉपर एक playlist बनी हुई है, तो आप सुप्रीमम की Definition वहाँ से देखिए। सुप्रीमम जो है वो बहुत ही क्लियरली मैंने पूरा कंसेप्ट आपको क्लियर करवाया उसमें। जो सुप्रीमम ऑफ ए होता है या सुप्रीमम कोई वैल्यू कब होती है, जब उससे ऊपर, मतलब let's suppose कि ये हमारा कोई set है, अगर ये इसका सुप्रीमम है तो इसके ऊपर कोई भी पॉइंट नहीं होगा। ये हमारी होती है लीस्ट अपर बाउंड। हमारे पास अपर बाउंड्स तो बहुत सारी हो सकती हैं। Let's suppose अब जैसे ए set है, बी इसकी अपर बाउंड है, अपर बाउंड्स तो बहुत सारी हो सकती है, बट जो लीस्ट अपर बाउंड होती है ना, लीस्ट अपर बाउंड होती है, हम उसको क्या बोलते हैं? हमारी सुप्रीमम वैल्यू। अब सी हमने यहाँ पे सुप्रीमम वैल्यू ली हुई है। अब एक चीज़ और होती है, अगर ये सी सुप्रीमम बन जाता है ना, सी माइनस डेल्टा और सी प्लस डेल्टा इंटरवल के लिए, अब हमारे पास एक पॉइंट कोई ऐसा यहाँ पे जरूर एग्जिस्ट करेगा। Let's suppose कि एक्स एग्जिस्ट कर रहा है, C is supremum of A, therefore There exist x belongs to A such that x will be greater than c minus delta. ये जो x है ना मेरा यहाँ पे लाई करेगा कहीं पे, अगर c सुप्रीमम वैल्यू है ना तो c माइनस डेल्टा अगर मैंने इंटरवल बनाया है तो यहाँ पे कोई पॉइंट x लाई करेगा जो कि क्या होगा, greater than c minus delta. मतलब मेरे पास यहाँ पे बीच में बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो c और c के c माइनस डेल्टा के बीच में है, कोई ना कोई एक पॉइंट तो ज़रूर होगा। अब देखिए अगर आपको ये चीज़ क्लियर नहीं हो रही है तो मैं अगेन आपको कहूँगी मैं पूरा सुप्रीमम पार्ट यहाँ पे नहीं करवा सकती हूँ क्योंकि हम Heine Borel theorem से हट जाएंगे। तो आप प्लीज़ सुप्रीमम को वहाँ से जो मैंने डेफिनेशन पार्ट आपको करवाया है तो आप ज़रूर उसको क्लियर कर लीजिए कि यहाँ से आपको ये चीज़ बड़ी अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगी। एक्स बिलोंग, अगर आपने नहीं देखी है तो प्लीज़ उसको देख के आइए। X belongs to A such that x is greater than c minus delta. X क्या है जो है यहाँ पे लाई कर रहा है कहीं पे, ठीक है। तो मेरा एक्स जो है वो क्या हो गया, सी माइनस डेल्टा से ग्रेटर हो गया बाय डेफिनेशन ऑफ सुप्रीमम। यहाँ पे हम लिख ही लेते हैं कि बाय डेफिनेशन ऑफ सुप्रीमम। अब सुप्रीमम की डेफिनेशन हमें ये चीज़ बताती है। अब देखिए, अब ये जो मेरा है यहाँ पे मैं एक्स पॉइंट ड्रॉ भी कर लेती हूँ अपना, यहाँ पे मेरा पॉइंट बना है एक्स, ठीक है। चलिए अब मैं अगर यहाँ पे एक इंटरवल बना लूँ ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक का, ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक का अगर हम इंटरवल बनाते हैं पूरे का पूरा, तो वो इंटरवल मेरा क्या होगा, ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक का मैं इंटरवल बनाती हूँ। चलो ए से लेके हमने कहाँ तक, सी प्लस डेल्टा तक को हम डिवाइड करते हैं, ए से लेके एक्स तक, ये A to X union A C minus delta और C plus delta, A to X union C minus delta C plus delta. ये देखिए मैंने क्या लिखा, ये क्यों लिखा वो चीज़ समझाती हूँ। देखिए हमने डेफिनेशन की थी ओपन कवर और सब कवर की। डेफिनेशन में मैंने आपको एक पार्ट क्लियर करवाया था कि अगर ये ओपन कवर है तो यानी कि ये ए वन है, ए वन है, ये ए टू है। अब ये सारा जो, ये सारा जो है ये ओपन कवर बन गया इस चीज़ के लिए। तो अगर दो ही सेट ने मिलके, ये दो सेट्स ही है ना, इन्होंने मिलके इसको कवर कर लिया ए बी वाले पार्ट को, इस पार्ट को सी प्लस डेल्टा तक के पार्ट को इन्होंने कवर कर लिया दोनों ने मिलके, तो मैं इसको क्या बोल दूंगी कि ये फाइनाइट सब कवर हो गए, बिकॉज हमारे पास ये सिर्फ दो ही बने हैं, ये सिर्फ दोनों ने मिलके इसको कवर कर लिया, तो मैं इसको क्या बोल दूंगी कि ये फाइनाइट सब कवर हो गया सी प्लस डेल्टा के लिए, ए से लेके सी प्लस डेल्टा के लिए। हम बी तक की बात नहीं कर रहे हैं, ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक की बात कर रहे हैं। यहाँ तक इसने इसको कवर कर लिया, पूरे का पूरा रीजन इसने कवर कर लिया, तो मैं इसको क्या बोल दूंगी। अब देखिए ए टू एक्स जो है वो भी किसका पार्ट है, यूनियन का पार्ट है, देखिए ए टू एक्स जो है वो किसको बिलोंग कर रहा है, इंटरवल ए टू एक्स जो है बिलोंग कर रहा है, कंटेन कर रहा है किसमें, I from one to infinity A I में। ये यूनियन में जो हमने स्टार्टिंग में जी अल्फा यूनियन ली थी, ए, ए टू एक्स का जो पार्ट है ये, ये भी इसका ही सबसेट है, ये इसका ही सबसेट है। और सी माइनस डेल्टा ये इसका सबसेट है, ये हमने अभी यहाँ पे प्रूफ किया, ठीक है। सी माइनस डेल्टा और सी प्लस डेल्टा इस यूनियन का सबसेट है, ये हमने अभी यहाँ पे प्रूफ किया। सी सी माइनस डेल्टा और ये जो हमारा इंटरवल बना है सी प्लस डेल्टा, ये जो है वो किस किस में कंटेन कर रहा है, union of I from one to infinity A I from first, ये हमने अभी यहाँ पे प्रूफ किया और हमने इसको फर्स्ट नाम दे दिया। फ्रॉम फर्स्ट ये चीज़ हमने प्रूफ कर दी हुई है। अब ये भी इसके यूनियन का ही पार्ट है, ये भी इसी यूनियन का ही पार्ट है, जो पूरी की पूरी हमारी यूनियन है ना वो दोनों उसकी यूनियन का पार्ट है, यानी कि open कवर्स का पार्ट है। तो यानी कि ये जो है इसको let's suppose मैं इसको अगर ए वन बोल दूँ या इसको मैं अगर ए टू बोल दूँ, तो ये जो A one union A two I है मेरे पास, A one union A two I है अगर मेरे पास जो ये वाली, ये जो A one union A two है, ए सी प्लस डेल्टा उसका क्या बन गया, open कवर बन गया। A one union A two है is open cover of A two C plus delta. अगर आपने open कवर की Definition अच्छी तरह से नहीं किया तो प्लीज़ उसको क्लियर कर लीजिए, वो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा देती हूँ, ठीक है। A one union A two की आपने is open cover of A two C plus delta, समझ आ रही है इतनी चीज़ की। A one union A two, ये मैंने set ए वन बोल दिया, ये मैंने set ए टू बोल दिया, ये इस open कवर का ही पार्ट है, ये open कवर है ए से लेके सी प्लस डेल्टा के लिए। हम सब कवर कब बोलते हैं? सब कवर वो होता है जो open कवर होता है इसका और पूरे का पूरा कंटेन किसके अंदर करता है, इसके अंदर, वो होता है सब कवर। अब ये A one union A two जो है ये open कवर है इसके लिए, बट ये वाला भी ए वन जो है, ए वन जो है वो सबसेट किसका है, union of I from one to infinity A I, and जो ए टू है वो भी क्या है, that is also the subset of union of I from one to infinity A I. यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि A one union A two that is also the subset of union of I from one to infinity A I. ये चीज़ ध्यान से देखना। अब ए वन जो है वो भी इसके यूनियन का सबसेट है, ए टू है वो भी सबसेट है। जब इन दोनों की मैं यूनियन कर दूंगी तब भी क्या बन जाएगा, ये इसी का ही सबसेट बन जाएगा। अब ये इसी का ही सबसेट बन गया तो ये क्या बन गया, ये एक सब कवर बन गया और फाइनाइट सब कवर बन गया, बिकॉज इसमें सिर्फ दो सेट्स की यूनियन है। ये क्या बन गया, फाइनाइट सब कवर बन गया।
So A one union A two is finite sub cover. ये पार्ट हमने open कवर और सब कवर में क्लियर किया है। Finite sub cover of union of I from one to infinity A I का ये फाइनाइट सब कवर बन गया। डायग्राम से क्लियर करती हूँ। ये मेरे पास set था A one union A two, ये इस, इसने इसको कवर कर लिया। दोबारा देखिए, ये मेरे पास set है ए से, ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक का ये set है। जो A one union A two है इसने इसको कवर कर लिया, बट टोटल open कवर मेरे पास क्या है वो ये है। तो यही तो मैंने बोला था ना कि अगर एक फाइनाइट सब कवर इसको कवर कर ले तो वो उसका क्या बन जाएगा, सब कवर बन जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि ये ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक का जो पार्ट हुआ, अगर इसका फाइनाइट सब कवर मुझे मिल गया तो ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक का जो पार्ट हुआ ये क्या बन गया, ये कंपैक्ट नहीं बन गया। चलिए आगे देखते हैं। सबका जो पार्ट हुआ ये बन गया, ये एक फाइनाइट सब कवर के अंडर आ गया, ठीक है। नाउ ये जो डायग्राम हमने ड्रॉ की थी लास्ट में यहाँ पे, अब यहाँ पे वापस आते हैं। यहाँ से हमने ए सी सी माइनस डेल्टा था, ये सी प्लस डेल्टा था। ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक को मैंने बोल दिया कि फाइनाइट सब कवर्स के अंडर आ गया, ठीक है। बट अब ये, ये चीज़ देखिए, ये जो सी से लेके सी प्लस डेल्टा तक का जो पार्ट है, अगर मैं देखूं कि मैंने सुप्रीमम लिया ए सी को, सी को मैंने क्या लिया, ए का सुप्रीमम लिया, हमने क्या लिया, हम ये चीज़ बोलेंगे सी से लेके सी प्लस डेल्टा तक का जो पार्ट है वो ग्रेटर देन क्या है, सी से ग्रेटर है, but C is supremum of A. C क्या है, ए का सुप्रीमम है, यानी कि सी में, यानी कि ए की वैल्यू जो है वो सी से ज़्यादा नहीं जा सकती। यहाँ पे मैं आपको छोटा सा ड्रॉ करके दिखाती हूँ। ये हमारा ए बी था, तो यहाँ पे हमने जो पॉइंट सी लिया था, ये जो सी प्लस डेल्टा और सी माइनस डेल्टा, ये जो आया ना यहाँ पे सी माइनस डेल्टा और सी प्लस डेल्टा, यहाँ पे जो सी प्लस सी और सी प्लस डेल्टा का जो ये डिस्टेंस आया, ये जो छोटा सा डिस्टेंस आया मेरे पास, ये सी से लेके सी प्लस डेल्टा तक का जो डिस्टेंस आया, ये मेरा क्या है कि ये, ये जो सी से सी प्लस डेल्टा तक का डिस्टेंस है, ये सी से तो बड़ा ही होगा ना, ग्रेटर देन सी तो होगा ही ना, कि सी से लेके सी प्लस डेल्टा तक का डिस्टेंस जो सी से तो सी से तो आगे की वैल्यूज ही है ना इसमें सारी, बट सी तो मेरा सुप्रीमम ऑफ ए है, यानी कि ये जो एरिया है ये फिर बिलोंग तो नहीं करेगा, यानी कि ये जो मेरा बन गया सी से लेके सी प्लस डेल्टा तक का जो एरिया है does not belong to A, ये तो ए सेट जो मैं लेके चली थी वो सेट में मैंने ये चीज़ बोली थी कि ए में x बिलोंग्स टू किस तरह के एलिमेंट्स होंगे such that x belongs to a b, सिर्फ ए बी के ही एलिमेंट होंगे उसमें। और देन हमने बोल दिया कि सी उसकी सुप्रीमम वैल्यू है, तो ए बी के ही एलिमेंट्स होंगे, सी सुप्रीमम वैल्यू है। अब सी से ऊपर इसने जाना नहीं है और बी, बी इसकी अपर बाउंड है, सी से ऊपर इसने जाना नहीं है, बी इसकी अपर बाउंड है। इसमें सिर्फ हमने क्या लिया था कि एक्स सच दैट, यहाँ पे हम, मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे जब हम ए सेट कंसीडर किया था, ये रहा, जब हमने ए सेट कंसीडर किया था x belongs to A A B such that A x is covered by, इस तरह से लिया था, यानी कि उसके जो सारे एलिमेंट्स जो थे हमने किस तरह से लिए थे वो ए बी के अंदर ही होंगे, यही सारे लिए थे कि वो ए बी के अंदर ही होंगे। बट जो सी, सी जो मैंने इसका अपर बाउंड, अ, सुप्रीमम ले लिया, तो जो सी प्लस डेल्टा और सी से सी तक का जो पार्ट है, सी से सी प्लस डेल्टा तक का जो पार्ट है, यहाँ पे आते हैं वापस, सी से सी प्लस डेल्टा तक का जो पार्ट है वो पार्ट जो है वो ग्रेटर देन सी है, बट सी सुप्रीमम है, देयरफॉर जो सी से सी प्लस डेल्टा तक का पार्ट है वो मेरा ए को बिलोंग नहीं करेगा, ठीक है ना। अगर वो ए को बिलोंग नहीं करेगा यानी कि ये जो मेरा पॉइंट यहाँ पे है ये मूव करके कहाँ पे चला जाएगा, यहाँ पे बी के पास चला जाएगा। मीन्स मेरा इतना ही पार्ट इसके अंदर आ सकता है ए सेट के अंदर, इस ये नहीं आ सकता, यानी कि ये वाला जो सी पॉइंट है मेरा मूव करके कहाँ चला जाएगा, बी पॉइंट के पास चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम मेंशन कर देते हैं also B is upper bound of A set, A set की बी अपर बाउंड है, यानी कि सी मेरा मूव करके कहाँ चला गया, उसके पास चला गया। It implies, it implies C, C plus delta intersection A B is equal to five. ये कैसे हुआ देखिए, सी सी प्लस डेल्टा, ये मैं कह रही हूँ कि ये मेरा पार्ट जो है वो ग्रेटर देन ए है, तो ये ए का पार्ट नहीं हो सकता, ठीक है। जो ए है वो मेरा सारा ए बी के जैसा ही है, ए है, ए सेट तो मेरा सारा ए बी वाले एलिमेंट्स ही है ना उसके अंदर, ए में सारे एलिमेंट्स एक्स हैं जो कि किस कैसे हैं, ए बी जैसे हैं, जो ए बी को बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो सी से सी प्लस डेल्टा मेरा ए को बिलोंग नहीं कर रहा, तो यानी कि ए सेट के अंदर सी से सी प्लस डेल्टा वाला पार्ट मेरा उसको बिलोंग नहीं कर रहा, और सी में सारे एलिमेंट्स क्या हैं, ए बी वाले हैं, तो यानी कि ए अगर इसकी मैं इंटरसेक्शन करूं तो ये वाला पार्ट मेरा बाहर चला जाएगा, तो इंटरसेक्शन क्या आ जाएगी, फाइव आ जाएगी जब मैं कहूँगी, तो यानी कि ये वाला पॉइंट मेरा मूव करके कहाँ चला गया, ये बी पॉइंट के पास चला गया। इट इम्प्लाइज जो सी जो था हमने जो एज्यूम किया था हमारा सुप्रीमम है, जो हमारी अपर बाउंड बी थी वही पॉइंट हमारी सुप्रीमम वैल्यू बन गई, यानी कि सी किसके इक्वल आ गया, बी के इक्वल आ गया, जिसको हमने सुप्रीमम बोला था। या इसकी यहाँ पे यहाँ पे हमने कोई सुप्रीमम अपना एज्यूम कर लिया था, वो सी पॉइंट हमारा मूव करके कहाँ चला जाएगा, बी के पास ही चला जाएगा। ये हमने स्टार्टिंग में देखने में भी पता चल रहा था कि ए बी के सारे एलिमेंट्स है तो इसकी लीस्ट अपर बाउंड बी तक ही जाएगी, बट हमने इसको इस चीज़ को प्रूव करना था। हम इसको मैथमेटिकली कैसे प्रूव करेंगे वो चीज़ मैंने आपको दिखाई है, वो चीज़ आपको डायग्राम से पहले क्लियर हो रही है। तो B is equal to C, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए फिर आती हूँ मैं अपने डायग्राम पे। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे हमने लिया था कि ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक का एरिया जो है एक फाइनाइट सब कवर ने कवर कर लिया। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ ए से लेके बी तक का जो एरिया है, इट इम्प्लाइज जो ए बी है, A B is covered by finite sub cover, उसको भी एक फाइनाइट सब कवर कवर कर लेगा। देखिए ये जो है यहाँ पे हम आए थे ए से लेके, ये हमारा था, तो ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक का सारा एरिया जो है किसने कवर कर लिया, फाइनाइट सब कवर ने कवर कर लिया। अगर इतना सारा एरिया फाइनाइट सब कवर ने कवर कर लिया तो यानी कि ए बी भी फाइनाइट सब कवर ने कवर कर लिया, ए बी भी फाइनाइट सब कवर बन गया। Therefore A B is covered by finite sub cover, therefore A B is compact. ये तो हमारे पास कंपैक्ट की डेफिनेशन ही होती है ना, जब फाइनाइट सब कवर बन जाता है तो हम उसको क्या बोल देते हैं, कंपैक्ट बोल देते हैं। ये set कंपैक्ट कब होता है, ये चीज़ मैंने आपको बताई थी कि अगर एक फाइनाइट सब कवर बनता है इस ओपन कवर का, तो मैं आपको क्या बोल देती हूँ कि ये क्या है, एक कंपैक्ट set है। ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं कंपैक्ट set की डेफिनेशन, ठीक है। अब ये पार्ट जो मेरा है, ये जो ओपन पार्ट है, ये मेरा एक सब कवर मुझे मिल गया, इसके लिए फाइनाइट सब कवर मिल गया, तब मैं इसको क्या बोल दूंगी, कंपैक्ट बोल दूंगी। अगर मुझे ओनली सब कवर मिलता है तो मैं उसको कंपैक्ट नहीं बोलती, जब मैं फाइनाइट सब कवर के अंडर आ जाती हूँ तब मैं उसको क्या बोल देती हूँ, कंपैक्ट है। बिकॉज ये जो A one union A two था, इसने कवर किसको किया था, ए से लेके सी प्लस डेल्टा तक का सारा एरिया इसने कवर कर लिया था और ए से बी तक का एरिया उसके बीच में ही आ गया। दैट मीन्स कि ये ओपन कवर बन गया किसके लिए, ए से लेके बी तक के लिए ये ओपन कवर बन गया। अब बिकॉज ये ए बी जो है, ठीक है, देखिए अब आपको ये चीज़ अच्छी तरह से समझ आ गई। अगर आपको कहीं पे भी किसी तरह की भी दिक्कत आ रही है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछिए। अगर कहीं से भी किसी तरह का भी कुछ भी पॉइंट समझ नहीं आया, क्योंकि ये थ्योरम अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, आपको स्टेटमेंट भी इसकी याद रहनी चाहिए और रिजल्ट हम आगे यूज़ भी करने वाले हैं। तो आप इसको ध्यान से देखिए, सब कुछ अच्छी तरह से समझिए। अगर कहीं पर भी नहीं समझ आती तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैम ये पार्ट समझ नहीं आया।
ओके, और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसे अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर अभी तक मेन पार्ट, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज आपको सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस करेंगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेंगी, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा वीडियो कब अपलोड हो रही है। तो that, that's why I am saying कि सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, न्यू वीडियो आती है आपको साथ के साथ पता चल जाएगा। ठीक है, thank you, have a nice day, keep watching my videos.